हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका Indian Housing में। आज के वीडियो में हम जानेंगे State Bank of India flexipay home loan scheme के बारे में। इसके अलावा भी स्टेट बैंक की और भी बहुत सारी home loan schemes अवेलेबल हैं, जिन पे हम ऑलरेडी वीडियोस बना चुके हैं। और दोस्तों, आपको हमारे इस चैनल पे home loan के related videos ही मिलते हैं। अगर आपको किसी भी बैंक के किसी और लोन स्कीम के बारे में जानना है तो आप हमारे दूसरे चैनल पे विजिट कर सकते हैं, जिसका नाम है Hindi Banking। उस चैनल का लिंक भी आपको मिल जाएगा नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को दबा दें ताकि आपको हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं। SBI flexipay home loan scheme. दोस्तों, ये भी एक SBI की ही home loan scheme है, क्योंकि SBI largest home loan provider है इंडिया में। न्यूमरस स्कीम है SBI के पास, अलग-अलग कैटेगरीज को सर्व करने के लिए अलग-अलग स्कीम्स बनाई गई है SBI के द्वारा। उनमें से एक स्कीम है SBI flexipay home loan scheme. तो फ्लेक्सी पे में भी आप अपनी किसी भी हाउसिंग रिलेटेड रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए लोन ले सकते हैं। चाहे आप नया घर कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं, ओल्ड हाउस ले रहे हैं, कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं, प्लॉट ले रहे हैं, फ्लैट खरीद रहे हैं, तो जिस तरह की भी आपकी रिक्वायरमेंट है उसको पूरा करने के लिए आप SBI flexipay home loan scheme का लाभ उठा सकते हैं। eligibility क्राइटेरिया, तो ये स्कीम एक्सक्लूसिवली सैलरीड एम्प्लॉयज़ के लिए है, बाकी लोग इस स्कीम के लिए एलिजिबल नहीं हैं। हर तरह की कैटेगरी के लिए अलग से स्कीम्स अवेलेबल हैं। आप जाके हमारे चैनल पे देख देख सकते हैं, उन वीडियोस का लिंक भी आपको मिल जाएगा नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी और ऊपर आई बटन में। कोई भी सैलरीड एम्प्लॉय, चाहे आप सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट या किसी भी डिपार्टमेंट से आप रेगुलर सैलरी ड्रॉ करते हैं, आपकी एज मिनिमम 21 ईयर और maximum 45 years at the time of application होनी चाहिए। मिनिमम सर्विस एक्सपीरियंस 2 साल का होना चाहिए, तो आप इस लोन स्कीम का लाभ उठा सकते हैं। तो अगर आप फ्रेशर हैं, आगे अभी लेटेस्ट आपने जॉब में ज्वाइन किया है, तो आप इस स्कीम का लाभ नहीं ले पाएंगे, क्योंकि कम से कम 2 साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है और एज बार भी इसमें रखा गया है। वैसे यूजुअली अगर आप home loan देखें तो 60 इयर्स तक भी आप ले सकते हैं, बट इस स्कीम का जो मैक्सिमम एज लिमिट है that is 45 years. तो 45 इयर्स के बाद आपको home loan तो ज़रूर मिलेगा स्टेट बैंक से, बट इस स्कीम के अंडर नहीं मिलेगा, क्योंकि इस स्कीम में फ्लेक्सी पे में maximum age limit is 45 years. तो ये स्कीम टू स्कीम वेरी करता है, बट आप घबराइए मत, अगर आपकी एज ज़्यादा भी है तो हर एज के हर कैटेगरी को सर्व करने के लिए SBI के पास अलग स्कीम्स अवेलेबल हैं और उन सब पे हम ऑलरेडी वीडियोस बना चुके हैं। उन वीडियोस का लिंक भी आपको ऊपर आई बटन में भी मिल जाएगा।
मैक्सिमम लोन अमाउंट, वैसे तो home loan में कोई भी लोन अमाउंट मैक्सिमम नहीं होता है, क्योंकि डिपेंड करता है आपकी प्रोजेक्ट कॉस्ट पे, आपकी रिपेइंग कैपेसिटी पे कि आपको कितना लोन दिया जाएगा। बट इसमें मिनिमम रखा गया है ट्वेंटी लैक्स। तो ट्वेंटी लैक्स से बिलो अगर आपकी रिक्वायरमेंट है तो आप इस स्कीम के लिए ऑप्ट ना करें, और भी बहुत सारी स्कीम्स अवेलेबल हैं। मैक्सिमम जो है, जो भी आपको नॉर्मल home loan में मिलेगा, क्योंकि ऑलरेडी मैं आपको बताता रहता हूँ हर एक वीडियो में कि आपको जो home loan मिलता है वो डिपेंड करता है आपकी प्रोजेक्ट कॉस्ट, कि जितने का आप घर ले रहे हैं उसमें से फिर मार्जिन भी माइनस किया जाता है, तो आपकी प्रोजेक्ट कॉस्ट पे भी डिपेंड करता है, आपकी रिक्वायरमेंट कितनी है उस पर भी डिपेंड करता है, और लास्टली मेन जो सबसे फैक्टर है वो आपकी इनकम और रिपेइंग कैपेसिटी, उस पर भी डिपेंड करता है। तो जितनी भी आपकी eligibility normal housing loan में बनेगी, नॉर्मल housing loan पे भी हम ऑलरेडी वीडियो बना चुके हैं, आप उस वीडियो को जाके देख लें। तो जितनी भी eligibility आपकी नॉर्मल housing loan में बनेगी उसके 1.2 टाइम्स तक आपको लोन मिल जाएगा इस स्कीम के अंडर। तो इस स्कीम में उससे ज़्यादा लोन आपको मिल जाएगा, ऑलमोस्ट सवा गुना ज़्यादा, 1.20% तक आपको मिल जाएगा। फॉर एग्जांपल अगर आपको नॉर्मल home loan scheme जो है उसमें अगर आपको 20 लैक्स ही मिल रहा था, 20 लैक्स आपकी मैक्सिमम eligibility बन रही थी। इस स्कीम में अगर आप लोन लेंगे तो आप 20 लैक्स को 1.2 से मल्टीप्लाई कर लीजिए तो उतना लोन आपको मिलेगा। इजीली आप देख सकते हैं कि आपकी eligibility जो है वो बढ़ जाएगी। अगर 1.2 को 20 लाख से मल्टीप्लाई करेंगे तो 24 लाख तक का लोन आपको मिल जाएगा इस स्कीम के अंडर, सेम eligibility पे, सेम इनकम पे। इसमें आपकी eligibility 1.2 से मल्टीप्लाई कर दी जाती है। Home loan डॉक्यूमेंटेशन, तो डॉक्यूमेंटेशन के लिए प्राइमरी डॉक्यूमेंट रहता है आपका केवाईसी, जिसमें कि आपको वैलिड एड्रेस प्रूफ देना है, जैसे कि passport, piped gas connection bill, electricity bill, landline telephone bill या कोई भी वैलिड एड्रेस प्रूफ। उसके अलावा आईडी प्रूफ जैसे कि वोटर आईडी, ड्राइविंग लाइसेंस या कोई भी valid ID proof. PAN card जो है वो मस्ट है, क्योंकि home loan या कोई भी लोन अगर आपने लेना है किसी भी बैंक से तो बैंक सबसे पहले आपकी CIBIL report, credit report generate करते हैं, उसी से बैंक्स को आपकी क्रेडिट हिस्ट्री के बारे में पता चलता है। ये एक तरह से मैंडेटरी है, क्योंकि आपकी क्रेडिट हिस्ट्री जानना बैंक के लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आपकी जो क्रेडिट हिस्ट्री होती है, मैं हमेशा बोलता हूँ ये आपका कैरेक्टर सर्टिफिकेट है। फाइनेंशियल टर्म्स में ये आपका कैरेक्टर सर्टिफिकेट है। इसी से बैंक को आपके फाइनेंशियल कैरेक्टर के बारे में पता चलता है कि आप बैंक्स या इंस्टीट्यूशन से किस तरह से डील करते हैं, रीपेमेंट किस तरह से करते हैं। तो अगर आपका करेक्टर ओके है, आई I mean mean, अगर आपका सिबिल ठीक है, कोई भी बैड loans नहीं है, एनपीएस नहीं है, तो आपको ईजिली लोन मिल जाएगा। और अगर आपका सिबिल बहुत अच्छा है, यानी कि आपका करेक्टर बहुत अच्छा है, आपका सिबिल हाई है, उसमें आपको और भी कम रेट ऑफ इंटरेस्ट चार्ज किए जाएंगे, क्योंकि रेट्स जो होते हैं वो मोस्टली सभी बैंकों के जो इंटरेस्ट रेट्स हैं सिबिल पे डिपेंडेंट हैं। तो सिबिल स्कोर अगर आपका हाई होता है आपको कम से कम रेट्स चार्ज किए जाते हैं। उसके बाद में प्रॉपर्टी डॉक्यूमेंट्स। प्रॉपर्टी डॉक्यूमेंट्स में आपकी जो भी प्रॉपर्टी है, अगर आपके पास कोई प्लॉट है, हाउस है या ख़रीदने वाले हैं जो भी प्रॉपर्टी, उसके ओरिजिनल टाइटल डीड्स आपको बैंक को देने होंगे। नो इनकम्बरेंसेस का प्रूफ, इसका मतलब कि जो भी आपकी प्रॉपर्टी है उस पर किसी और का कोई भी चार्ज नहीं है या कोई भी उनका राइट नहीं है, कोई भी किसी का क्लेम नहीं है। तो प्रॉपर्टी पे किसी का क्लेम अगर ऑलरेडी होगा तो बैंक इस प्रॉपर्टी को कभी मॉर्टगेज नहीं करेगा। तो क्लेम फ्री प्रॉपर्टी होनी चाहिए, कोई भी एनकम्बरेंसेस नहीं होनी चाहिए प्रॉपर्टी पे, ऑलरेडी कहीं मॉर्टगेज नहीं होनी चाहिए, तभी बैंक उस प्रॉपर्टी को एक्सेप्ट करेंगे। उसके बाद में अप्रूव्ड प्लान की कॉपी, जो भी आप घर खरीद रहे हैं या बनाने वाले हैं तो उसकी एक अप्रूव्ड प्लान की कॉपी भी आपको प्रोवाइड करनी होगी और वो प्लान जो होता है वो लोकल अथॉरिटीज़ के द्वारा पास किया जाता है। उसके बाद में कंस्ट्रक्शन एस्टिमेट आपको प्रोवाइड करना है इन केस ऑफ कंस्ट्रक्शन। अगर आप कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं आपको कंस्ट्रक्शन एस्टिमेट प्रोवाइड करना है जो कि किसी आर्किटेक्ट के द्वारा बनाया गया हो। उसमें सारा मेंशन्ड होगा कि आप क्या कंस्ट्रक्शन करने वाले हैं, कितनी कंस्ट्रक्शन करने वाले हैं, कितने आपके एक्सपेंसेस होने वाले हैं। अगर परचेज कर रहे हैं तो उसमें एक ट्राइपार्टेट एग्रीमेंट होता है, तो ये डिपेंड करता है जिस तरह की आपकी रिक्वायरमेंट है उसी तरह के डॉक्यूमेंट्स भी आपको प्रोवाइड करने पड़ते हैं। लोन टेनर, तो मिनिमम टेनर रहेगा इस स्कीम के लिए 25 इयर्स, मैक्सिमम टेनर 30 इयर्स। तो मोस्टली जितने भी हमने हाउसिंग लोन स्कीम्स देखे हैं, ज़्यादातर जो हाउसिंग लोन स्कीम है उनमें जो मैक्सिमम टेनर है दैट इज़ 30 इयर्स, बट इसमें मिनिमम टेनर भी रखा गया है 25 इयर्स का। बट बोरोअर को फुल फ्रीडम है, वो किस तरह से रीपेमेंट करना चाहता है, अगर वो चाहे तो वो टाइम से पहले रीपेमेंट कर सकता है। इसमें आपको बताया गया है कि किस तरह से आपकी रीपेमेंट की जाएगी, क्योंकि ये फ्लेक्सी पे है, इसमें पेमेंट की थोड़ी फ्लेक्सिबिलिटी आपको दी गई है, तो किस तरह से आप रीपेमेंट करेंगे। तो ड्यूरिंग मोराटोरियम पीरियड, मोराटोरियम या हॉलीडे पीरियड मोस्टली आपको home loans में दिया जाता है। इस पीरियड में आपसे खाली इंटरेस्ट चार्ज किया जाता है, प्रिंसिपल की रीपेमेंट नहीं की जाती। तो आपकी ईएमआई बहुत कम रहती है इस टाइम में, क्योंकि आपको खाली इंटरेस्ट सर्व करना होता है। तो यही इसमें बताया गया कि ड्यूरिंग मोराटोरियम पीरियड या हॉलीडे पीरियड आपको खाली इंटरेस्ट सर्व करना है। उसके बाद में नेक्स्ट 36 मंथ तक आपको 100% ऑफ द ईएमआई, जितनी भी आपकी ईएमआई बनती होगी उसको पूरा का पूरा आपको देना है। उसके जो नेक्स्ट 36 मंथ रहेंगे उसमें आपको 105% ऑफ द ईएमआई, तो जितनी भी आपकी ईएमआई बनती होगी उसका 105% आपको देना है, यानी कि आपको अपने ईएमआई से ज़्यादा पैसे देने होंगे। उसके बाद में बैलेंस टर्म जो बचेगी उसमें आपका जो भी पैसा बचता होगा उस टाइम में सारा पैसा आपको इक्वल मंथली इंस्टॉलमेंट में देना होगा। इस तरह का रिपेमेंट प्लान है। थोड़ा इसको फ्लेक्सिबल किया गया है तो इसलिए इसका नाम शायद फ्लेक्सी पे भी रखा गया है। हॉलीडे पीरियड, जैसे कि मैं आपको ऑलरेडी बता रहा था कि home loan में या एजुकेशन लोन में आपको हॉलीडे पीरियड दिया जाता है। हॉलीडे पीरियड में आपको खाली इंटरेस्ट सर्व करना होता है, बट ये डिपेंड करता है कि किस तरह से केस टू केस वेरी करता है कि आपको कितना हॉलीडे पीरियड दिया जाएगा। जो रेडी टू मूव प्रॉपर्टीज रहेंगी उनमें भी आपको 36 मंथ तक का मोराटोरियम दिया जा रहा है। बट यूजुअली अगर आप देखें तो नॉर्मली अगर home loan scheme में आपको रेडी टू मूव जो प्रॉपर्टीज होती हैं या जो परचेज आप करते हैं उसमें छः महीने तक का मोराटोरियम आपको दिया जाता है। बट इसमें रेडी टू मूव प्रॉपर्टी में भी आपको 36 मंथ्स तक का मोराटोरियम दिया जा रहा है। और जो अंडर कंस्ट्रक्शन होंगे उसमें 36 month plus remaining construction period, जितना भी आपका कंस्ट्रक्शन पीरियड होगा subject to a maximum of 60 months, तो 60 मंथ्स मैक्सिमम रहेंगे। तो डिपेंड करेगा आपकी कंस्ट्रक्शन किस तरीके की है, कितना टाइम कंज्यूमिंग है, तो उसी के हिसाब से आपको हॉलीडे पीरियड भी दिया जाता है। हॉलीडे पीरियड में आपको खाली इंटरेस्ट सर्व करना है, उसके बाद में आपकी एक्चुअल रिपेमेंट जो है स्टार्ट की जाएगी। State Bank of India flexi pay home loan present rate of interest, तो ये प्रेजेंट रेट्स हैं, अभी के रेट्स हैं, लेटेस्ट रेट्स बैंक की वेबसाइट से लिए गए हैं। Rates are always subject to change. जब भी लोन लें लेटेस्ट रेट्स हैं, बैंक की वेबसाइट से कंफर्म कर लें या हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। Up to thirty lakh, CIBIL score greater than eight hundred, six point seven zero percent और अबव 30 लाख अगर आपका लोन रिक्वायरमेंट है 700 to 750 CIBIL score, rate of interest 6.9%, CIBIL score 751 to 800 6.80%, CIBIL score greater than 800 6.70%। तो देखा आपने रेट्स जो है अमाउंट पे भी डिपेंड कर रहे हैं और आपके सिबिल स्कोर पे भी डिपेंड कर रहे हैं। तो मेनली सिबिल स्कोर एक ऐसी चीज़ है जो आपके इंटरेस्ट रेट को इम्पैक्ट करता है। तो अगर आपका सिबिल स्कोर ठीक है तो फिर आपको कोई भी परेशानी लेने की ज़रूरत नहीं है। आपको लोवेस्ट रेट ऑफर किए जाते हैं। जिस भी स्कीम में आप लोन लेते हैं उस स्कीम के जो सबसे लोवेस्ट रेट्स होंगे वही आपको ऑफर किए जाते हैं। लोन सिक्योरिटी, तो लोन सिक्योरिटी के लिए बैंक क्या करता है, आपकी जो भी हाउसिंग प्रॉपर्टी है, या तो जो आप खरीदने वाले हैं या आप ऑलरेडी जो खरीद चुके हैं या आपके पास प्लॉट है तो या उस पर कंस्ट्रक्शन की है, तो उसका इक्विटेबल मॉर्गेज किया जाता है। ओरिजिनल टाइटल डीड्स जो होते हैं आपकी प्रॉपर्टी के वो बैंक के पास रहते हैं तब तक जब तक कि आप सारा लोन रिपे नहीं कर देते। जब आप सारा लोन रिपे कर देते हैं तो आपके title deeds as it is आपको रिटर्न कर दिए जाते हैं। State Bank of India flexipay home loan charges, इस टाइम पे फेस्टिवल ऑफर है। फेस्टिवल ऑफर में आपको चार्जेस नहीं देने पड़ रहे हैं। और SBI में मैंने आपको शायद लास्ट वीडियो में बताया था कि इसमें दो तरह के प्रोजेक्ट्स होते हैं। एक तो अप्रूव्ड प्रोजेक्ट्स हैं जो SBI के द्वारा अप्रूव्ड हैं, उनकी एक वेबसाइट भी है, वहाँ पे आप देख सकते हैं अप्रूव्ड प्रोजेक्ट्स की लिस्ट कौन सी है। लास्ट वीडियो में हमने आपको वेबसाइट का लिंक भी दिया था, उस वेबसाइट पे जाके भी आप देख सकते हैं कि कौन-कौन से अप्रूव्ड प्रोजेक्ट्स हैं। तो अगर आप अप्रूव्ड प्रोजेक्ट से लोन ले रहे हैं तो उसमें आपको कोई भी चार्जेस नहीं देने हैं, फुल्ली आपको वेवर किया जा रहा है। बट अगर आप अनअप्रूव्ड प्रोजेक्ट्स में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो उस केस में आपको processing charges तब भी वेव किए गए हैं, लेकिन टाइटल इंफॉर्मेशन रिपोर्ट यानी कि लीगल ओपिनियन रिपोर्ट जो भी आपको देनी है, जो कि बैंक का पैनल लॉयर बनाता है, उसके चार्जेस आपको बियर करने हैं। इसके अलावा प्रॉपर्टी की वैल्यूएशन रिपोर्ट, उसके भी चार्जेस कस्टमर को बेयर करने हैं। और अगर आपकी स्टेट में कोई भी स्टैम्प ड्यूटी एप्लीकेबल है तो वो भी आपको भरनी पड़ेगी। वो स्टैम्प ड्यूटी जो है वो स्टेट टू स्टेट वेरी करती है, जितनी भी आपकी स्टेट में एप्लीकेबल होगी वो आपको देनी पड़ेगी, क्योंकि वो गवर्नमेंट फीस है और सारी की सारी फीस जो गवर्नमेंट की जाती है और गवर्नमेंट उसमें किसी तरह का कोई रिबेट नहीं देती है। तो दोस्तों ये था state bank of India flexipay home loan scheme. कैसा लगा आपको आज का ये वीडियो? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.